तो हम कर्क लगन के चार्ट में चंद्रमा की महादशा के बारे में बात कर रहे थे और अब तक हमारी चर्चा फोर्थ हाउस तक पूरी हो चुकी है। इस वीडियो में अब पंचम भाव के बारे में बात करते हैं। पंचम भाव में यानी वृश्चिक राशि में अगर आपके चंद्रमा स्थित हैं कर्क लगन के चार्ट में, तो आपके लिए चंद्रमा की महादशा आने पर किस प्रकार के रिजल्ट रहेंगे चंद्रमा के। यहाँ देखिए चंद्रमा नीच की स्थिति में आ जाते हैं। नीच की स्थिति में आ जाते हैं तो अब कोई भी जो प्लेनेट चंद्रमा के साथ संबंध बनाएगा, चाहे वो युति के द्वारा चाहे वो दृष्टि संबंध के द्वारा, उसका काफ़ी स्ट्रॉन्ग इम्पैक्ट पड़ेगा। और ये इम्पैक्ट चंद्रमा पर तो पड़ेगा ही पड़ेगा, ये आपकी मेंटलिटी पर, आपकी सोच पर, आपके जो काम करने के तरीके उस पर, आपके डिसीजन लेने के तरीके पर, यानी आपके ओवरऑल लाइफ पर ही इसका असर आ जाएगा। तो यहाँ चंद्रमा नीच के होते हुए अब इस बात की संभावना बहुत अधिक है कि चंद्रमा की महादशा में आप अक्सर छोटी-छोटी बातों से फ्रस्ट्रेट होने लगेंगे और आप कुछ बहुत सारे गलत फैसले लेने लगेंगे। चंद्रमा की दशा के दौरान आप किसी भी प्रकार से लॉटरी या सट्टा की तरफ ना जाएं। अगर आप ऐसा काम करते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा रिस्क है। चंद्रमा के यहाँ होते हुए मेनली आपको जो प्रॉब्लम आएगी वो आपके इमोशंस को लेके तो आएगी ही आएगी, या आपके गलत डिसीजंस को लेके तो आएगी ही आएगी। ऐसा चंद्रमा आपको बहुत ही ज़्यादा ओवर इमोशनल करेगा क्योंकि ये फायरी साइन है। फायरी साइन होने की वजह से यहाँ मंगल की एनर्जी है और काफ़ी ज़्यादा आप फ्रस्ट्रेट होंगे। ऐसे में कभी-कभी मन में बहुत ज़्यादा नेगेटिव विचार भी आ सकते हैं। इस वजह से आप बहुत ज़्यादा टेंशन में, चिंता में रहेंगे और तनाव में रहेंगे। तो ये चंद्रमा आपको बहुत ज़्यादा ओवर थिंक करने के लिए प्रेरित करेगा यहाँ पर। और आप कोई भी पर्टिकुलर अगर गोल लेके चल रहे हैं या कोई भी काम को आप टारगेट करके चल रहे हैं, वो काम आपका इतना ईजी नहीं बनेगा, क्योंकि सबसे पहली बात तो आपका जो डिसीजन लेने का तरीका है वो ही काफ़ी ज़्यादा रॉन्ग हो सकता है। कभी-कभी आप डिसीजन लेने में बहुत ज़्यादा देरी कर देंगे या कभी-कभी बहुत जल्दी डिसीजन ले लेंगे। तो बहुत ज़्यादा जल्दबाजी करना भी या बहुत ज़्यादा लेट करना भी, दोनों ही प्रकार से आपको नुकसान होने के चांसेस हैं यहाँ पे। लेकिन अब आपको यहाँ मंगल को देखना पड़ेगा और जो जो ग्रहों का युति है चंद्रमा के साथ उनको भी देखना पड़ेगा। अगर चंद्रमा को यहाँ किसी शुभ ग्रह का सपोर्ट हो तो फिर कुछ हद तक आपकी जो कुछ समस्याएं हैं वो हल जरूर हो सकते हैं। लेकिन आपके लिए चंद्रमा की महादशा इंपॉर्टेंट इसलिए भी बहुत ज़्यादा है क्योंकि चंद्रमा आपके लग्नेश हैं। लग्नेश होकर जब पंचम भाव में चंद्रमा बैठते हैं तो मुख्य रूप से आपका फोकस फिफ्थ हाउस पर तो होता ही होता है, लेकिन आप अपने सारे के सारे जो काम हैं, सारे के सारे जो रिलेशंस हैं, आपकी फैमिली के साथ रिलेशंस हैं, आपके फ्रेंड्स के साथ आपके रिलेशंस हैं, जीवन साथी के साथ या अन्य किसी भी मामले में आपके कोई रिलेटिव्स वगैरह, आपके जो भाई बहन हैं उनके साथ, सभी प्रकार से इसका असर पड़ेगा आपकी लाइफ पर। तो इस वजह से आपको किसी भी रिश्ते में किसी भी प्रकार की बहुत कोई एक्सपेक्टेशंस नहीं रखनी चाहिए। अगर आप कोई भी प्रकार से एक्सपेक्टेशंस रख के चल रहे हैं कि कोई व्यक्ति आपको धन के मामले में सपोर्ट कर देगा या किसी भी अदर मामले में आपको कोई सपोर्ट कर देगा, तो वो आपको एक बहुत ज़्यादा नुकसान दे सकता है या लोग आपकी उम्मीदों पर कभी भी खरे नहीं उतरेंगे। चंद्रमा के यहाँ होते हुए आप जितना ज़्यादा ध्यान साधना करेंगे, मेडिटेशन करेंगे, उतना ही ज़्यादा आपको फ़ायदा मिलेगा। अगर आपका मंगल भी खराब स्थिति में है चार्ट में तो और भी ज़्यादा आपको फ्रस्ट्रेशन हो सकती है और काफ़ी बार आपको नुकसान हो सकता है अपनी खुद की जिद की वजह से।
यहाँ चंद्रमा का संबंध अगर शनि से, मंगल से या Rahu Ketu से है तो ये आपके लिए और भी ज़्यादा चुनौतियाँ ला सकते हैं किसी भी काम को करने को लेकर और मेनली डिसीजन लेने को लेकर। चंद्रमा का प्रभाव इतना ही नहीं है, ये आपके बहुत सारे रिलेशंस, आपके लव अफेयर्स को, आपके मेंटल सेटिस्फेक्शन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करेगा। इसके साथ साथ आपका माइंड और आपका जो बॉडी है उसका काम करने का बैलेंस बिल्कुल भी नहीं बनेगा। चंद्रमा की दशा के दौरान मुख्य रूप से आप बहुत सारे ऐसे फैसले ले सकते हैं जो आपके मन से प्रभावित होंगे सबसे ज़्यादा, इसलिए आपको अपने फैसलों को बहुत ज़्यादा परखने की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पर अगर जितना ज़्यादा कोई भी एनर्जेटिक ग्रह संबंध बनाएगा आपके फिफ्थ हाउस से, उतना ही ज़्यादा आपके ऊपर भावनात्मक रूप से आपको दबाव महसूस होगा काम करते समय। तो ऐसे में अब चंद्रमा की एनर्जी को और इस भाव की एनर्जी को आपके लिए बैलेंस करना भी काफ़ी ज़्यादा चुनौती बन जाएगा। अब आपको तब बहुत ज़्यादा फायदा मिल सकता है जब आपके ग्यारहवें भाव में कोई भी शुभ ग्रह बैठा हो और वो चंद्रमा पर दृष्टि डाल रहा हो, या चंद्रमा के साथ कोई शुभ ग्रह बैठा हो, जैसे कि अगर बृहस्पति है या फिर शुक्र है, तो आपको फायदा जरूर हो सकता है। अब चंद्रमा का यहाँ पांचवें भाव में बैठना, ये आपके लव अफेयर्स अगर चल रहे हैं तो बहुत ज़्यादा आपको ब्रेकअप का सामना करना पड़ सकता है। यानी जो कुछ भी आप प्लान करेंगे चीज़ें वहीं आपके एकदम अगेंस्ट काम करेंगी। ऐसे में आपको खुद को सांत्वना देना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। अब डिपेंड ये भी करता है कि चंद्रमा की महादशा आपको कौन से एज में आ रही है। इसके साथ साथ चंद्रमा के साथ किसी भी अन्य ग्रह का युति है या दृष्टि संबंध है तो उसका प्रभाव सर्वाधिक पड़ेगा। लेकिन जिन ग्रहों का युति चंद्रमा के साथ है उनका बहुत स्ट्रांगली प्रभाव पड़ेगा। और जो जो ग्रह आपके चंद्रमा के साथ फिफ्थ हाउस में युति कर रहे हैं उन भावों को भी आप देखिए जिनके वो स्वामी हैं। हो सकता है जैसे मान लीजिए आपका सूर्य चंद्रमा के साथ युति कर रहा है तो सूर्य आपके दूसरे भाव के स्वामी है, इसलिए आपको दूसरे भाव से संबंधित काम करते हुए बहुत ज़्यादा दबाव महसूस हो सकता है या बहुत ज़्यादा चिंता में आप रह सकते हैं अपनी फैमिली वगैरह के लिए। तो इस प्रकार से आपको प्लानिंग करना है। अब यहाँ पे मान लीजिए किसी भी ग्रह का अगर ओनली दृष्टि चंद्रमा पर पड़ रहा है तो ऐसे में आपके ऊपर थोड़ा कम प्रभाव पड़ेगा, नेगेटिव इंपैक्ट उतना नहीं आएगा। लेकिन जिन ग्रहों की युति है चंद्रमा के साथ उनका बहुत ही स्ट्रांगली प्रभाव यहाँ चंद्रमा पर पड़ेगा। तो जिस प्रकार का ग्रह चंद्रमा के साथ युति कर रहा है वैसा ही कुछ आपका मन बन जाएगा। अब चंद्रमा की दशा के दौरान आपके आर्थिक मामलों में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव आने के भी चांसेस हैं। इसके साथ साथ आपके फ्रेंड सर्किल को लेके, आपकी संतान को लेके, मैरिड लाइफ को लेके, रिलेशंस को लेके बहुत ज़्यादा आप दुखी रहेंगे। और आप ये देखेंगे कि आपकी लाइफ में हर समय कोई ना कोई समस्या आती जा रही है, हर समय कोई ना कोई ऐसी पजलिंग कंडीशन आपके सामने आ रही है जिसको आप सॉल्व नहीं कर पा रहे बिल्कुल भी। तो यहाँ आपको इमोशनली बहुत ज़्यादा एक बैड फीलिंग आएगी और किसी ना किसी का दूसरे व्यक्ति का आपको सपोर्ट हमेशा चाहिए होगा। अब अगर चंद्रमा पर Rahu Ketu जैसे ग्रह का प्रभाव है तो आप काफ़ी ज़्यादा स्पेकुलेटिव हो सकते हैं, आपके मन में बहुत ज़्यादा भय रह सकता है, काफ़ी ज़्यादा डरे हुए या भयभीत मन वाला आप अपने आप को फील करेंगे। तो ऐसे में कोई भी वैसा कार्य जिसके लिए आपका करेज आपको चाहिए, साहस बहुत ज़्यादा चाहिए, वो आप नहीं ला पाएंगे अपने अंदर। इसके साथ साथ चंद्रमा की महादशा में मुख्य रूप से आप दूसरों के लिए बहुत बेहतरीन काम कर लेंगे, लेकिन खुद के लिए उतना अच्छे से चंद्रमा को यूटिलाइज नहीं कर सकेंगे। अब डिपेंड ये करता है कि चंद्रमा की महादशा आपको कौन से एज में आ रही है। जैसे मान लो किसी की ये महादशा अगर छोटी आयु में आ रही है, पंद्रह साल की एज तक, तो ये आपके करियर को भी बहुत स्ट्रांगली प्रभावित करेगी, आपके रिलेशंस को भी, आपकी फैमिली के साथ रिलेशंस को भी बहुत ज़्यादा प्रभावित करेगी। इसके साथ साथ चंद्रमा की ये महादशा छोटी आयु में आपकी लर्निंग पे बहुत ज़्यादा असर डालेगी। तो हो सकता है कि आपको अपना जो लर्निंग का फेज है वो बार बार बदलना पड़े, आपको स्कूल बार बार चेंज करना पड़ रहा है, या अपने जो एजुकेशन है उसमें आपको कंसंट्रेशन नहीं बन रहा पढ़ने में, लिखने में, सीखने में, तो आपका माइंड बार बार भटकेगा और चीज़ें जिस प्रकार से आप सोच रहे हैं वैसे आपके लिए वर्क नहीं करेंगे। तो ये आपके माइंड की स्टेबिलिटी के लिए चंद्रमा की महादशा बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है। जितना ज़्यादा आप अपने आप को स्टेबल कर सकेंगे उतना ही ज़्यादा आपके डिसीजन सही होने के चांसेस बनेंगे और उतना ही ज़्यादा आपको लाभ भी होगा चंद्रमा की दशा के दौरान। अब छोटी आयु में अगर ये महादशा आपको आ रही है तो आपकी मेंटलिटी ये कुछ वैसे ही बना देगी जैसा यहाँ चंद्रमा की प्लेसमेंट है। इसलिए हो सकता है आगे चलकर भी आपको चंद्रमा की इस प्लेसमेंट से बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टीज आए, जैसे कि आपको बहुत लंबे लंबे समय तक प्लानिंग करनी पड़ेगी किसी भी काम के लिए, आप बहुत ही क्विक डिसीजन नहीं ले सकेंगे कभी कभी। लेकिन अगर आप बहुत क्विक डिसीजन लेने जाएंगे भी तो भी आप गलत फैसले ले सकते हैं। मान लीजिए चंद्रमा की महादशा किसी भी जातक को 25 की एज से लेकर 35 या इवन 40 तक की एज में अगर आती है तो ये महादशा आपके कैरियर के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगी, आपके नेम फेम के लिए, आपके मन स्थिति के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगी। तो आप फिर भी क्रिएटिव फील्ड में कुछ अगर अच्छा करना चाहें कर सकते हैं, अदरवाइज आपको डिसीजन लेने को लेकर, आपको किसी भी पर्टिकुलर ऐसे काम को अंजाम देने को लेकर जो काफ़ी ज़्यादा आपके लिए डिफिकल्ट है या जहां पर आपको साहस की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है, वहां आपके लिए काफ़ी ज़्यादा परेशानियां उत्पन्न होंगी। दूसरी बात, चंद्रमा की जो महादशा है इसमें आप लगभग अपने हर रिश्ते के प्रति कॉम्प्रोमाइज़ करते हुए नजर आएंगे, अपने जीवन साथी के साथ, अपने फैमिली के साथ, और हर किसी के दबाव में आप इजीली आ जाएंगे। चंद्रमा की महादशा मान लीजिए अगर आपको बहुत लेट एज में आती है, जैसे कि 40 की एज के बाद में या इवन 50 की एज के बाद में, तो आपके लिए मेडिटेशन करना, ध्यान साधना वगैरह करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर Rahu Ketu का संबंध या बृहस्पति का संबंध चंद्रमा से है तो ये आपके सिक्स सेंस को भी काफ़ी ज़्यादा मजबूत करेगा। लेकिन आपको मेडिटेशन साइड में ज़रूर जाना चाहिए या आपको स्पिरिचुअलिटी साइड में भी बहुत तेज़ी से जाना चाहिए इस दशा के दौरान, अगर ये लेट एज में आपको महादशा आ रही है तो, तो कुछ इसी प्रकार के प्रभाव और परिणाम देखने को मिल सकते हैं आपके चार्ट के हिसाब से।